हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, एच थ्री हंड्रेड सीरीज़ और एच टू हंड्रेड सीरीज़ के Adapter sleeve के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। हम जानेंगे कि आखिर H two hundred adapter sleeve का इस्तेमाल किस सीरीज़ की Bearing के साथ किया जाता है और H three hundred adapter sleeve का इस्तेमाल किस सीरीज़ की bearings के साथ में किया जाता है। इसके साथ ही हम एक एग्जाम्पल से समझेंगे भी कि इन दोनों में फिजिकली क्या डिफरेंस होता है, फिजिकली मेन क्या डिफरेंस होता है।
तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ।
वन थाउजेंड
से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि हम सभी जानते हैं, टेपर बोर Bearings के साथ में Adapter स्लीव्स का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे Bearing नंबर्स जिसके आखिरी में नंबर्स के बाद में के लिखा होता है या फिर ई के लिखा होता है, वो Bearing जो है टेपर बोर Bearings होते हैं और टेपर बोर Bearings में Adapter स्लीव्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं H two hundred adapter sleeves की। तो H two hundred adapter sleeves का इस्तेमाल किया जाता है सेल्फ अलाइनिंग बॉल Bearings के साथ में, जो कि ट्वेल्व हंड्रेड सीरीज़ में होते हैं, जैसे कि ट्वेल्व हंड्रेड सिक्स, ट्वेल्व हंड्रेड सेवन के, ट्वेल्व हंड्रेड सिक्स के, ट्वेल्व हंड्रेड एट के, ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टीन के, एसेट्रा एसेट्रा। यानी कि इस Adapter sleeve का इस्तेमाल सिर्फ एक ही टाइप के Bearings में किया जाता है और वो है सेल्फ अलाइनिंग बॉल Bearings, जो कि ट्वेल्व हंड्रेड के सीरीज़ में आती हैं और जो कि टेपर बोर है, यानी जिसमें के लिखा हुआ है। अब हम बात करते हैं एच थ्री हंड्रेड सीरीज़ की जो Adapter स्लीव्स होती हैं। तो ये जो होती हैं ये चार तरह की Bearings में इस्तेमाल किया जा सकता है, जिसमें पहली सीरीज़ है थर्टीन हंड्रेड सीरीज़, है ना, thirteen hundred six, thirteen hundred seven, thirteen hundred eight के तो सब में रहेगा, है ना, क्योंकि ये टेपर बोर Bearings हैं। ये जो थर्टीन हंड्रेड सीरीज़ है ये आपकी सेल्फ अलाइनिंग बॉल Bearings हैं और इसके अलावा एक और सेल्फ अलाइनिंग बॉल Bearings की सीरीज़ में इस Adapter स्लीव्स को यूज़ किया जाता है और वो है बाईस सौ सीरीज़, यानी कि double two double zero series जो होती है, जैसे कि बाईस सौ छः के, बाईस सौ सात के, बाईस सौ अठारह के, बाईस सौ बारह के, बाईस सौ पंद्रह के, है ना, ये भी सेल्फ अलाइनिंग बॉल Bearings की सीरीज़ हैं जिसमें इस स्लीव का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा इस Adapter sleeve का इस्तेमाल किया जाता है इक्कीस तीन सौ सीरीज़ वाले Bearings में, जैसे कि इक्कीस तीन सौ छः के, इक्कीस तीन सौ सात के, इक्कीस तीन सौ आठ के, इक्कीस तीन सौ नौ के, इक्कीस तीन सौ दस के, ग्यारह के, बारह के, है ना। ये जो bearings होते हैं ये आपके स्फेरिकल रोलर bearings होते हैं। इसके अलावा स्फेरिकल रोलर bearings की एक और सीरीज़ है जिसमें इस टाइप के Adapter स्लीव्स का इस्तेमाल किया जाता है और वो है बाईस दो सौ सीरीज़, जैसे कि बाईस दो सौ छः, बाईस दो सौ सात, बाईस दो सौ आठ, बाईस दो सौ नौ एंड सो ऑन, है ना। और इसमें भी लास्ट में के लिखा रहेगा, जैसे कि बाईस दो सौ पंद्रह के। इस टाइप की जो Bearing की सीरीज़ है उसमें भी एच थ्री हंड्रेड वाले सीरीज़ वाले Adapter स्लीव्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर चार्ट है जिससे कि आप देख सकते हैं कि कौन से नंबर के Adapter sleeve को कौन से नंबर के bearings के साथ यूज़ किया जाता है। बहुत ही सिंपल है। जैसे कि हमारा Bearing नंबर है बाईस दो सौ पंद्रह, तो आखिरी में दो सौ पंद्रह है, तो यानी इसमें कौन सा Adapter sleeve यूज़ होगा, एच तीन सौ पंद्रह वाला, ठीक है। और इसी तरह से अगर आप यूज़ करेंगे तेरह सौ पंद्रह के Bearing को यूज़ करेंगे तो तेरह सौ पंद्रह यानी उसमें भी लास्ट में पंद्रह है, तो कौन सा वाला Adapter sleeve यूज़ होगा इसमें, एच तीन सौ पंद्रह के। इसी तरह से बाईस पंद्रह के वाले Bearing में भी इसी Adapter sleeve को यूज़ करेंगे और उसके साथ साथ इक्कीस तीन सौ पंद्रह के वाले Bearing में भी इसी एच तीन सौ पंद्रह वाले Adapter sleeve को यूज़ करेंगे, है ना। यानी कि लास्ट में जिसमें पंद्रह आ रहा है उसमें हम पंद्रह वाले Adapter sleeve को यूज़ कर रहे हैं। बहुत ही सिंपल है। तो फ्रेंड्स अभी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं ये जो है ये डायमेंशंस है। लेफ्ट हैंड साइड पर है एच टू हंड्रेड फिफ्टीन के डायमेंशंस Adapter sleeve के, और राइट हैंड साइड पर है एच थ्री हंड्रेड फिफ्टीन के डायमेंशंस। तो दोनों ही Adapter sleeve के डायमेंशंस देखिए लगभग पूरे ही मिलते हुए हैं। यहाँ पर देखिए डी वन इसमें भी सिक्सटी फाइव एम एम है, इसमें भी सिक्सटी फाइव है, डी सेवेंटी फाइव एम एम है, इसमें भी सेवेंटी फाइव एम एम है, D three ninety eight M M है, इसमें भी नाइन्टी एट एम एम है। बी वन जो है उसमें खाली डिफरेंस है, यहाँ पर फोर्टी थ्री एम एम है जबकि यहाँ पर फिफ्टी फाइव एम एम है। उसके आगे देख लेते हैं बी टू जो है वो फोर्टीन पॉइंट फाइव एम एम है, यहाँ पे भी फोर्टीन पॉइंट फाइव एम एम है। और बाकी जो, बाकी की सारी चीज़ें जो है वो सेम है, सिर्फ एक ही डिफरेंस है और वो है बी वन का डायमेंशन। तो बी वन कौन सा पोर्शन है आप देखिए यहाँ डायग्राम में देख सकते हैं, बी वन ये वाला पोर्शन है। एच दो सौ पंद्रह में बी वन जो है वो कम है, फोर्टी थ्री एम एम है, जबकि एच तीन सौ पंद्रह में बी वन जो है वो फिफ्टी फाइव एम एम है। और ये इसलिए है क्योंकि जो आपका एच दो सौ पंद्रह वाला है उसमें सिर्फ बॉल Bearing ही लगता है, जिसकी विड्थ जो है वो कम होती है, इसलिए ये वाली जो इसकी चौड़ाई है वो कम है। जबकि एच तीन सौ वाले Adapter sleeve में हमारे जो है बॉल bearings के साथ साथ में स्फेरिकल रोलर bearings भी यूज़ होते हैं, जिनकी विड्थ जो होती है, जिनकी चौड़ाई होती है bearings की, वो ज़्यादा होती है, और इसीलिए इस Adapter sleeve का विड्थ जो है वो ज़्यादा है।
H315 का H215 से। बाकी की सारी डायमेंशंस जो हैं वो सेम है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।